नमस्कार दोस्तों, कल एक बहुत बड़ी खबर आई है Elon Musk और Twitter से रिलेटेड। पिछले कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि Elon Musk के द्वारा करीब 9% स्टेक जो है वो Twitter में खरीदा गया, लेकिन अब यहां पर Elon Musk कह रहे हैं कि वो Twitter को प्राइवेटाइज करना चाहते हैं। तो यहां पर इसका कारण क्या है ये आप देख सकते हो। अक्सर आपको Elon Musk और जो Twitter का बोर्ड है उसमें कुछ मतभेद देखने को मिलेगा। जैसे कि रिसेंटली यहां पर Elon Musk के द्वारा ट्वीट किया गया था, do you want an edit button. तो बेसिकली क्या होता है, कोई भी जो कंपनी चलती है वो बोर्ड के अकॉर्डिंग चलती है। जो, जो कंपनी का बोर्ड होता है जिसमें शेयर होल्डर्स के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं यहाँ पर या फिर शेयर होल्डर होते हैं, तो वो बोर्ड चलाता है कि ये कंपनी किस दिशा में जाएगी। तो यहाँ पर Elon Musk ने बिना बोर्ड से इजाजत लिए, बिना कुछ पूछे यहाँ पर डायरेक्टली ट्वीट कर दिया, जिसको लेकर बताया जा रहा है कि बोर्ड को ये बात पसंद नहीं आई। तो लगातार बोर्ड, Twitter का जो बोर्ड है और Elon Musk के बीच में ये कन्फ्रंटेशन देखने को मिल रहा है। और इसी को देखते हुए यहां पर Elon Musk अब ये कह रहे हैं कि वो पूरे Twitter को खरीदना चाहते हैं, उसको प्राइवेटाइज करना चाहते हैं और इसकी वैल्यूएशन करीब 43 बिलियन डॉलर के आसपास उन्होंने लगाई है। ये आप देख सकते हो, Elon Musk offers to buy Twitter in take over attempt. तो यहां पर एक और चीज सामने आ रही है और बोला जा रहा है हॉस्टाइल टेक ओवर किया जा सकता है Elon Musk के द्वारा। तो ये हॉस्टाइल टेक ओवर क्या है, इसके डिसएडवांटेज क्या हो सकते हैं मस्क को, तो इसको डिटेल से समझते हैं इस पूरे मुद्दे को। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा आज के लिए यहां पर आपके पास मौका है कि अगर आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी और बैंक कॉम्बो जो है वो आपको एक साथ मिल जाएगा बहुत ही कम दाम पर। आपको कोड इस्तेमाल करना है हमारे ऐप और वेबसाइट पे, Ankit combo, A N K I T C O M B O. बाकी, बाकी कोर्सेज के लिए आप अंकित 40 इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको, इसकी वजह से आपको डायरेक्टली 40% का डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं अभी एग्जैक्टली हुआ क्या। देखिए, Tesla के जो सीईओ हैं Elon Musk, उन्होंने यहां पर कहा है कि बेस्ट एंड फाइनल ऑफर मैं यहां पर दे रहा हूं Twitter को, जो Twitter के शेयर होल्डर्स हैं, कि मैं 100% खरीदना चाहता हूं। और एक जो शेयर का प्राइस है वो उन्होंने करीब 54 डॉलर के आसपास बताया। प्रेजेंट में अगर आप देखोगे Twitter का जो प्राइस है, मतलब कि ऑब्वियसली बात है हम डॉलर में बात कर रहे हैं क्योंकि ये, ये यूएस के अंदर लिस्टेड कंपनी है, तो अभी इस समय करीब 44-45 डॉलर के आसपास इसका प्राइस चल रहा है Twitter का। तो उन्होंने कहा है कि मैं यहां पर हर एक शेयर के लिए 54 डॉलर देने के लिए तैयार हूं। इस समय अगर आप देखोगे Elon Musk का वेल्थ सबसे ज्यादा, ही is the richest person, 260 billion dollar के आसपास। और Twitter का जो मार्केट वैल्यूएशन अभी प्रेजेंट में है इट इज 37 बिलियन डॉलर के आसपास। और ये यहां पर ऑफर कर रहे हैं कि मैं 43 बिलियन डॉलर में पूरे Twitter को खरीद लूंगा। तो इसका, इसका कारण क्या है वो हम जाने उसके पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ लीजिए। कुछ दिन पहले मैंने दस दिन, दस दिन आई थिंक पहले मैंने वीडियो भी बनाया था और आपको बताया था कि Elon Musk ने 3 बिलियन डॉलर से 9.2% स्टेक Twitter के अंदर खरीद लिया है। अब 9.2% स्टेक खरीदने की वजह से क्या हुआ है कि Elon Musk Twitter के सबसे बड़े शेयर होल्डर बन गए हैं। सेकंड बिगेस्ट शेयर होल्डर आप देख सकते हो यहाँ पर वैनगार्ड ग्रुप है जिसके पास 8.8% स्टेक है। इनफैक्ट Twitter के जो को फाउंडर हैं जैक डॉर्सी, उनके पास ही सिर्फ 2.2% स्टेक बचा है। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि Elon Musk largest share holder बन गए हैं। और जाहिर सी बात है कोई भी पर्सन जब लार्जेस्ट शेयर होल्डर होता है तो वो काफी कुछ इन्फ्लुएंस कर सकता है उस कंपनी के अंदर। उसके बाद आप देखिए क्या हुआ कि जैसे ही ये खबर मार्केट में आई कि Elon Musk ने 9.2% स्टेक खरीदा है, क्योंकि ये स्टेक उन्होंने पहले खरीद लिया था, 10 दिन पहले खरीदा था, लेकिन इसके बाद इसके बारे में जो खबर है वो बाद में पता चली। उसके बाद फिफ्थ ऑफ अप्रैल को देखिए क्या होता है, जो पराग अग्रवाल, आपको पता होगा, he he is the current CEO of Twitter, तो उनके द्वारा यहां पर बोला गया कि जो Elon Musk हैं वो कंपनी के बोर्ड को ज्वाइन कर जाएंगे। मैंने आपको बताया था ना, यहाँ पर जो को, कोई भी कंपनी होती है दुनिया में उसके अंदर बोर्ड होते हैं, शेयर होल्डर्स के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। तो यहाँ पर वो डिसाइड करते हैं कंपनी किस दिशा में जाएगा, क्या इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना है। तो ऑब्वियसली बात है Elon Musk सबसे बड़े शेयर होल्डर बन गए तो उनको बोर्ड में लेना चाहिए। तो पराग अग्रवाल ने कहा कि Elon Musk कंपनी के बोर्ड को ज्वाइन करेंगे, ठीक है। लेकिन इलेवेंथ अप्रैल को देखिए क्या होता है, फिर से खबर आती है कि Elon Musk Twitter के बोर्ड को ज्वाइन नहीं करेंगे। और यहां पर पराग अग्रवाल के द्वारा कुछ इंडिकेशन दिया जा रहा था कि आगे भी यहां पर कई डिस्ट्रैक्शंस हो सकते हैं, और उन्होंने डायरेक्टली नाम नहीं लिया Elon Musk का, लेकिन कहीं ना कहीं उनका इशारा इसी की तरफ था। और साथ ही साथ उनका कहना था कि आगे फ्यूचर में कोई भी नॉइसेस होंगी इस तरह से तो आपको ये सब छोड़कर अपने काम पर ध्यान देना, मतलब पराग अग्रवाल अपने जो एम्प्लॉयज हैं उनको ये संकेत दे रहे थे। तो ये सारी चीजें हमने देख ली थी। उसके बाद अभी क्या हुआ है, अब यहां पर Tesla के जो सीईओ हैं उनका कहना है कि मैं Twitter को पूरी तरह से खरीदना चाहता हूं 43 बिलियन डॉलर में। यहां पर वो कह रहे हैं कि मैं इसको प्राइवेट कंपनी बनाना चाहता हूं ताकि विश्व के अंदर जो फ्री स्पीच का प्लेटफॉर्म है वो बना रहे। साथ ही साथ उनका यह भी कहना है कि अभी प्रेजेंट में जो प्राइस चल रहा है Twitter का, उसके हिसाब से अगर आप देखोगे तो मैं काफी ज्यादा यहां पर पेमेंट करने के लिए तैयार हूं पर शेयर के हिसाब से 54 डॉलर के आसपास। और इसी को लेकर उन्होंने यहां पर एक ऑफर दिया। Twitter बोर्ड के जो चेयरमैन है ब्रेट, मैंने आपको बताया ना यहां पर जो बोर्ड होता है तो उसको लीड किया जाता है किसी चेयरमैन के द्वारा। तो इस इस समय Twitter बोर्ड के चेयरमैन है ब्रेट टेलर, उनको यहां पर एक ऑफर दिया और इसको इन्होंने रिवील भी किया। आप देख सकते हो कल ही ये खबर आई थी अप्रैल 14 को, आई मेड एन ऑफर, ऐसा Elon Musk ने यहां पर रिवील कर दिया। उसके बाद देखिए यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताई जा रही है, Elon Musk ये कह रहे हैं कि मैं इसको क्यों खरीदना चाहता हूं। Elon Musk का ये कहना है कि अगर Twitter एक फ्री स्पीच प्लेटफॉर्म बना रहना चाहता है पूरे विश्व भर में तो इसको प्राइवेटाइज करना जरूरी है, क्योंकि जब तक प्राइवेटाइज नहीं होगा, बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि मैंने जब Twitter के अंदर इन्वेस्ट किया था, इतना बड़ा शेयर खरीदा Twitter के अंदर, तो मेरा मेन मकसद यही था ताकि मैं फ्री स्पीच को बरकरार रख सकूं, और इसी की वजह से यहां पर बार बार वो इस बात को कह रहे हैं। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं जितना प्राइस पे खरीद रहा हूं वो कहीं ज़्यादा है। कहने का मतलब यह है कि अगर आप देखो जो Elon Musk ने जब इसका शेयर खरीदना स्टार्ट किया था कुछ समय पहले, करीब आप कह सकते हो मार्च के महीने में 20-22 मार्च के आसपास जब उन्होंने खरीदना स्टार्ट किया था, उसके मुकाबले ये 54 डॉलर दे रहे हैं। उस समय ये प्राइस करीब 35-36 डॉलर चल रहा था, तो उसके मुकाबले ये यहाँ पर 54% प्रीमियम दे रहे हैं, ज़्यादा दे रहे हैं, देने के लिए तैयार हैं। और इसके अलावा जब यहाँ पर अनाउंसमेंट हुआ था और जैसे ही शेयर भागा था उसके पहले आप देखोगे उसके मुकाबले ये 38% ज़्यादा दे रहे हैं। बेसिकली उनका ये कहना है कि ये मेरा फाइनल ऑफर है, आप इस ऑफर को ले लीजिए, जितने भी शेयर होल्डर्स हैं वो वो सारा शेयर मुझे दे दीजिए। ये फाइनल ऑफर यहाँ पर Elon Musk देने की कोशिश कर रहे हैं। और इसका मेन कारण ये है कि यहाँ पर उनका मैनेजमेंट पर कोई कॉन्फिडेंस नहीं है। उन्होंने क्लियरली इस चीज़ को कह दिया कि अगर ये डील वर्कआउट नहीं करता है और क्योंकि मेरा मैनेजमेंट के ऊपर भरोसा नहीं है, कॉन्फिडेंस नहीं है, तो हो सकता है कि आगे चलकर मैं अपने पोजीशन को रिकंसिडर करूं। मतलब एज अ शेयर होल्डर वो वो आगे चलकर कुछ ना कुछ करेंगे, ऐसा वो संकेत देने की कोशिश कर रहे हैं। इनफैक्ट उनका ये कहना था कि this is not a threat, मैं कोई थ्रेट नहीं दे रहा हूं, मेरा मेन मकसद है कि ये कंपनी में फ्री स्पीच बना रहे और इसलिए यहां पर मैं चाहता हूं कि इस कंपनी को प्राइवेटाइज किया जाए। प्राइवेटाइज का सिंपल अर्थ ये हुआ कि 100% वो खुद खरीदना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप एल आई सी देखो, भारत के अंदर जो एल आई सी कंपनी है, अब क्या होगा जब उसकी लिस्टिंग हो जाएगी, आईपीओ आ जाएगा, तब ये आपका जो है पब्लिक कंपनी बन जाएगी, क्योंकि यहाँ पर काफी लोगों का निवेश है। अभी क्या है, एलआईसी प्राइवेट कंपनी है। अब प्राइवेट कहने का मतलब इसको ये मत समझना कि ये सरकारी नहीं है, सरकार का ही पूरा हिस्सा है 100%, लेकिन क्योंकि ये लिस्टेड नहीं है इसलिए ये प्राइवेट कंपनी आप एक तरह से कह सकते हो। तो ये बेसिकली क्या है ना, यहाँ पर आपको मतभेद देखने को मिल रहा है Elon Musk और जो बोर्ड है, मैनेजमेंट है, उसके बीच में। और इनफैक्ट यहाँ पर कल कल देर रात को ही यहाँ पर मैंने देखा कि Elon Musk के द्वारा एक और ट्वीट किया गया कि जो मैंने ऑफर दिया है 54 डॉलर पर शेयर का, ये ये जो डिसीजन है ये शेयर होल्डर्स को लेना चाहिए, सभी जितने शेयर होल्डर्स हैं ना। अब मान के चलो आपके पास Twitter का शेयर है और Twitter का शेयर का प्राइस इस समय फोर्टी डॉलर चल रहा है और कोई पर्सन आपको ऑफर कर रहा है कि मैं आपको 54 डॉलर देने को तैयार हूं, तो आपको तो ये बेनिफिट ही होगा। तो यही Elon Musk यहाँ पर कह रहे हैं कि ये जो डिसीजन है कि 54 डॉलर में यहाँ पर लेना है कि नहीं, तो ये डिसीजन शेयर होल्डर के पास होना चाहिए। जो कुछ लोग हैं यहाँ पर बोर्ड के अंदर, उनके द्वारा ये डिसीजन जो है नहीं लेना चाहिए। तो इसी को लेकर वो येस और नो वोटिंग यहाँ पर करा रहे हैं। इसके अलावा क्वेश्चन है कि Twitter का क्या कहना है इसको लेकर। देखो कल देर रात को यहाँ पर Twitter ने भी कंफर्म किया कि Elon Musk की तरफ से ये प्रपोजल आया है और हम इसको केयरफुली रिव्यू कर रहे हैं और जो भी कंपनी के बेस्ट इंटरेस्ट में होगा, शेयर होल्डर्स के बेस्ट इंटरेस्ट में होगा, वो हम यहाँ पर डिसीजन लेंगे। तो Twitter ने अभी तक ये चीज़ कहा है। लेकिन अब देखिए क्या है कि अगर मान लो Twitter का जो बोर्ड है वो मना कर देता है Elon Musk को कि नहीं, हम यहाँ पर आपका जो प्रपोजल है उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो मे भी हो सकता है इस इस तरह के केस में क्या होता है ना, कई बार हॉस्टाइल टेक ओवर हो जाता है। हॉस्टाइल टेक ओवर का मतलब समझिए क्या है, बेसिकली क्या है कि आप बोर्ड के खिलाफ, मतलब जो कंपनी, मतलब कंपनी ए है और कंपनी बी है, तो कंपनी बी ने यहां पर प्रपोज किया कि मैं कंपनी ए को खरीदना चाहता हूं, लेकिन कंपनी ए का जो बोर्ड है वो इससे सहमत नहीं है, वो कह रहा है कि नहीं, हम आपको पूरा स्टेक नहीं खरीदने देंगे। तो कंपनी बी जो है वो एक दूसरा तीसरा रास्ता अपना सकता है। हो सकता है कि वो डायरेक्टली मार्केट से जो शेयर है, शेयर मार्केट से जो शेयर्स बचे हैं उसको उठाना स्टार्ट कर दे और अपना जो हिस्सेदारी है कंपनी ए के अंदर वो पचास परसेंट से ऊपर कर दे, तो एक प्रकार से ये कंपनी उसकी हो जाएगी। तो इस तरह के कई तरीके होते हैं। मतलब आप जब कंपनी ए के ए के खिलाफ जा रहे हो, उसका जो बोर्ड है वो सहमत नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी आप उसको टेक ओवर करने की कोशिश कर रहे हो, तो उसी को कहा जाता है हॉस्टाइल टेक ओवर। भारत में कुछ समय पहले आपको याद होगा एल एन टी ने यहाँ पर एक हॉस्टाइल टेक ओवर किया था एक टेक कंपनी को, आपको याद होना चाहिए, I think Mindtree, right. Mindtree को यहाँ पर हॉस्टाइल टेक ओवर हुआ था, ये पूरा किस्सा भारत के अंदर चला था। तो इसी को कहते हैं, मतलब एल एन टी ने यहाँ पर माइंड ट्री के जो बोर्ड है उसके खिलाफ जाकर यहाँ पर उसको टेक ओवर करने की कोशिश की, अपने हिस्सेदारी को पचास परसेंट से ज़्यादा करने की कोशिश की, तो इसी को हॉस्टाइल टेक ओवर कहते हैं, बहुत ही सिंपल डेफिनेशन में। लेकिन हॉस्टाइल टेक ओवर के कई डिसएडवांटेज हो सकते हैं। एक तो जो पब्लिक में छवि है उस कंपनी का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, या फिर अब मान लो Elon Musk मार्केट से डायरेक्टली शेयर मार्केट से जो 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 एक्सचेंज होता है वहां से अगर डायरेक्टली खरीदते भी हैं तो उस केस में हो सकता है Elon Musk को बहुत ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। इसका कुछ डिसएडवांटेज है। मान लो मान लो इस समय फोर्टी फाइव डॉलर चल रहा है, ठीक है, सपोज, और Elon Musk डायरेक्टली मार्केट से शेयर खरीदना स्टार्ट करते हैं, जितना भी शेयर शेयर है Twitter का, तो मान लो जैसे ही वो बाइंग करना स्टार्ट करेंगे, हज़ार शेयर, दो हज़ार, तीन हज़ार, धीरे धीरे खरीदते रहेंगे, तो आपको पता ही होगा कि जब भी मार्केट में इस तरह का डिमांड बढ़ता है स्टॉक का तो उसका प्राइस भी तो बढ़ने लगता है। यही तो इसी तरह वर्क करता है डिमांड और सप्लाई के बेसिस पर। तो जैसे ही ये खरीदना स्टार्ट करेंगे उसका प्राइस बढ़ता जाएगा, और हो सकता है कि आज के डेट में ये जो फोर्टी फाइव डॉलर है इससे बढ़ते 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 sixty, seventy, eighty, hundred dollar इतना जा सकता है, हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर भी जा सकता है, क्योंकि लगातार वो डिमांड करते जा रहे हैं शेयर का और मार्केट से खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। तो, तो जितना वो प्राइस देना चाहते हैं फिफ्टी फोर डॉलर पर शेयर के लिए, उसके बजाय उनको हो सकता है हंड्रेड डॉलर एवरेज के हिसाब से उनका निकल के आएगा, तो उनको डबल ट्रिपल प्राइस लग जाएगा, राइट, यहाँ पर खरीदने के लिए। तो ये कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है, डिसएडवांटेज हो सकता है। लेकिन अब देखना होगा कि क्या Elon Musk, मतलब पहले तो ये देखेंगे कि क्या Twitter का बोर्ड उनसे सहमत होता है नहीं होता। ऑब्वियसली बात है, मुझे नहीं लगता कि सहमत होगा इस तरह से Twitter को प्राइवेटाइज करने के लिए, लेकिन अगर वो नहीं होता है तो फिर Elon Musk, क्योंकि उन्होंने संकेत दिया है कि वो हॉस्टाइल टेक ओवर भी कर सकते हैं, देखते हैं क्या होता है। बट I hope कि ये वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि हमारे देश के अंदर जो कंपनी होती है उसका नाम चेंज करने के लिए क्या रिक्वायर्ड होता है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज है वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग social media पर भी आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया कि आज आपके पास मौका है कि अगर आप एसएससी और बैंक का कॉम्बो लेना चाहते हैं तो यूज़ करिए कोड अंकित कॉम्बो, और इससे आपको बहुत कम दाम पर ये जो पूरा कोर्स है वो मिल जाएगा। हमारे वेबसाइट और ऐप पर आप जा सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.